नमस्ते I am doctor Pratibha Mishra. Happy Karwa Chauth to all of you. आज karwachauth के मौके पर मैं आप सबको उपवास से रिलेटेड कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट्स बताऊंगी, क्योंकि आज उपवास है ना, फास्ट है ना। देखिए, उपवास उपासना दोनों एक जैसे लग रहे हैं ना, एग्जैक्टली दोनों एक जैसे ही हैं। तो क्या होता है, उपवास बोलते हैं, आज हम लोग उपवास रहते हैं, जो लोग karwachauth है, तो उपवास बिल्कुल भी ख़राब नहीं है। हम लोग को फास्ट रहना चाहिए। बॉडी में लंघन बहुत ज़रूरी है। लंघन रहने से हमारी बॉडी को रिजुनेट होती है, टाइम टाइम पे बॉडी को रेस्ट मिलता है। जैसे कोई मशीन होती है उसको रेस्ट की ज़रूरत होती है, वैसे ही हमारी बॉडी को भी रेस्ट की बहुत ज़रूरत होती है। इसलिए उपवास करना चाहिए, बट सही तरीके से करना चाहिए ताकि उसका सही रिज़ल्ट मिले और निगेटिव रिज़ल्ट ना मिले। जैसे कि आपने नॉर्मल सुना होगा, बोलते हैं quantity of food is not important but quality of food is important. उसी तरह बिल्कुल सही बात है, हमें क्वालिटी फूड लेना चाहिए, but with quality of food timing of food taking is also very important. ऐसा नहीं है कि हम लोग किसी भी समय में अच्छा फूड है, हेल्दी फूड है तो किसी समय में ले लें, नहीं। अब हम लोग रात में सोने जा रहे हैं और हम सोते समय पता चले नहीं हमने बहुत क्वालिटी फूड लिया है, तो हमें ऐसा नहीं होता है। हर चीज़ की टाइमिंग होती है, कितने गैपिंग पे लेना है, कब लेना है, कैसे लेना है, सब कुछ बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी, जैसे कि हम लोग karwachauth, karwachauth के फास्ट में दिन भर निर्जला रहेंगे, हम लोग कुछ खाएंगे नहीं, हम लोग कुछ पिएंगे नहीं, फिर सीधे हम लोग इतने आवर्स के बाद सीधे किस वे में हमें फूड लेना है जो कि हमारी बॉडी को निगेटिव इफेक्ट ना डाले। तो सबसे पहले हमें अपनी बॉडी को हाइड्रेट करना है, हमको पानी लेना है, जूस लेना है। पहले बॉडी में जो हम लोग दिन भर से निर्जला रहे हैं, पहले बॉडी को हाइड्रेट करना है। उसके बाद हमको सैलेड लेने हैं, सैलेड लेने के बाद हमको फूड इंटेक करना है। तो फूड इंटेक से पहले सैलेड बहुत ज़रूरी है। उसके बाद फूड इंटेक हम लोग करेंगे तो फूड में भी हम लोग को एकदम से बहुत स्पाइसी, ऑयली, चटपटा, तीखा फूड नहीं लेना, हम लोग को नॉर्मल फूड लेना। अच्छा फूड खाइए, ज़रूरी नहीं होता है कि ऑयली फूड ही अच्छा होता है। आप अच्छा फूड खाइए, जो घरों में karwachauth के मौके पे बनता है वो फूड खाइए, बट एक प्रॉपर वे में खाइए। ये नहीं आज की होटल चले गए पूरा बिल्कुल चाइनीज़ खा रहे हैं, सब खा रहे हैं, ऐसा नहीं है। दिन भर फास्ट रहेंगे ना तो उसका भी वे होता है ताकि हमारी बॉडी को एनर्जी मिले। हम लोग नहीं तो फिर वो एसिडिटी होगी, बॉडी को हार्म पहुंचेगा। तो इसलिए प्रॉपर वे में फूड लीजिए, बॉडी को हाइड्रेट करिए, सैलेड लीजिए, उसके बाद प्रॉपर जो भी आप लोग के घरों में बनता हो प्रॉपर फूड वो खाइए और अच्छे से karwachauth को सेलिब्रेट करिए। Thank you.